है दोस्त विल्लकम तो माई यूटूब चैनल टॉफिक हेल्थ डी जैसा कि आपने थर्मनल पे पढ़ी ही लिया होगा दोस्त कि यह चीजे आपको कोई नहीं बताता होगा जो आज में बताने वाला हूं वाकई में दोस्त रियाल्टी रूप से वीडियो को इंट तेक देखिएगा वीडियो थोड़ा सा लंबा जाएगा लेकिन सारी चीजें की लियर होंगी जितने भी आपके मन में सवाल चल रहे हैं और जिसके जवाब ढूर नहीं पा रहे हैं सारी चीजे आज की लियर होगी और मैं आपको पताऊंगा दोस्ट जैसा कि इस रोग से जुड़े समस्या के बारे में मेरे ही चैनल पर आपको दसू वीडियो मिल जाएगी लेकिन वहीं बहुत से लोगों का कमेंट यह आता है कि सर आपने जो उपाय बताया था उसके रिजल्ट बहतरी ना रहे हैं अच्छ जब यह समस्या किसी भी व्यक्तिक हो जाती है तो टूट जाता है बहुत जादा टूट जाता जैसे कि वह सौच के लिए गया वाथरूम में गया दो बूद धात तपक अगर गया दो बूद तो टपक ने की तो बात ही छोड़ गया उससे जादा तुसको टेंसन यह चीज ह हो गया तपक गया अब Julius Cow गया अब तो मैं बहुत जादा लूट हो जा रहा हुं तो लूट को.. नहीं हो गयार आपपो इतने आप लोगे से करते में इतने वीडियों टालता हो कि धात रोख को ठीक कर लो फिर भी नहीं ठीक हो रहा हका तो इसका मतलब आप समझ रहें गलत आप से हो रहे हैं गलती कहां हो रही है यही चीज बताऊंगा दोस्त कोई नहीं आज तक यूटूब पे किसी नहीं बताया होगा आपको तो वीडियो को सेर कीजिएगा क्योंकि मेरे हिसाफ से 10 से कम लोग नहीं होंगे भारत में जो कि इस रोग से गरसित ना हो इतने जरूर होंगी तो वीडियो को सेर कीजिएगा ताकि हर किसी तक यह नौलेज पहुंच जाए और उनको भी जानकारी हो जाए दोस्त मैंने आपसे बताया कि धात रोग की समस्या जो होती है यह समस्या आ क्या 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 आपने किया कमेंट में बनाते हैं और चोंच बीडियो के यह गलत है मैंए वाई मैं खुद अपने उपर की बात बता दो दोस्त जिस रोग से आप गरसित हो इसी उम्र में बड़े से बड़े रोगों से गरसित हुआ हूँ यांकि बावा सीर, धात रोग से, चिपचिपे पानी कीहार समस्या से गरसित हुआ हूँ और अपने ही बनाए नुस्के से, अपने तरीकों से मैं ठीक हुआ हूँ मैंने किसी से नहीं पूछा, ना मैंने किसी से जाके सवाल जवाब किया ना मैंने किसी से इलाज पूछा, अपने ही बताए नुस्के से, अपने ही जानकारी से मैंने ठीक किया और आज बहुत सोस्तूं करीब दो सालों से तो दोस्त मैं एक चीज आपको बता दूँ आप परहज में कुछ नहीं कतने ध्यान दीजिएगा गरम मसाला यह गरम मसाला जो है दोस्त यह आपको बहुत हानी करती है जो आप मीट मचली में सेवन करते हैं पनीर की सबजिव में सेवन करते हैं गरम मसाला में आप जानते हैं जैसा कि आपने स्क्रीन पर देखी लिए है दोस्ट कि ऐसी सारी चीजे जो कि गरम मसाला के इंतर गताती हैं यह चीजे आपको सेवन नहीं करनी है और उससे भी कहीं ज्यादा मुखी एक चीज और है दोस्त कि आपको नहीं लेना है लाल मिर्च, चाहे हो लाल मिर्च खड़ी वाली हो या पाउडर वाली हो, लाल मिर्च दुस्मन है धात रोग का, अगर लाल मिर्च आप धात रोग को ठीक कर चुके हो, एक महीना ठीक हुए हो गया हूँ, आज तक मैं गरम मसाला का सेवन नहीं करता हूँ, ना लाल मिर्च का सेवन करता हूँ, मुझे ठीक हुए दो साल हो गए है, लेकिन मैं आज भी सेवन नहीं करता हूँ, इसका रीजन क्या है दोस्त, तुरंत उभर जाएगा दोस्त, इसके मैंने आपसे बता या लाल मिर्च इसका दुस्मन है आप लाल मिर्च का सेवन कर लोगे यार तो आप एकीन मानो कभी भी धात रोक से आपको मुक्तिन नहीं मिल पाएगी भविस में कभी भी कितना भी इलाज कर वालो कितने भी नुस्के देख लो आपको कभी कोई रेजल्ट नहीं आएगा किस मेरे जितना धात आपको पढ़ी नहीं रहाता है तो बहुत परेशन था कि मैं बता भी नहीं सकता मेरी वेट उस समय 48 kg ती आज इस समय की बात करनो 64 kg है उमर मेरी 26 साल है दोस्त और 64 kg वेट है एक अच्छी मसल्स के लिए मैं बहुत कुछ नहीं कर सकता हूं दोस्त अच्छी मसल्स जब वह समय आएगा मैं मेरे ऊपर है चार महिने के अंदर मैं मैं सरीर की कोई भी चीज़े को बदल सकता हूं इतनी जानकारी है मेरे पास वाकई मैं बताता हूं किसी भी चीज़ को मैं बदल सकता हूं क्योंकि मैं हर चीज जो इलाज करता हूं और बेत तरीके से करता हूं चलिए दोस्त मैं आपको सारी चीज़े कर दिया हूं सारी चीज इस वीडियो में मिल गई आपको तो दोस्त अगर वीडियो आप लोगों ने यहां तक देखा तो थांक्यू वेरी मच अगर आप चाहते हैं इसी तरीकिस नालज हर दिन आपको मिले तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बगल मेल आइक घंटी को परस कर लिजेगा वीडियो क तो जो देख रहे हैं जरुत मन लोगों तो वाट्सप्राइब फेस्बुक पर सेयर कर लिजेगा जय हिंद गुडवाई गुडवाई गुर्लाग वंदे मातरा